मैं सिर्फ रोटियां थापने के लिए नहीं बनी हूँ। बहू, अर्थ का अनर्थ मत बनाओ। मैं अभी भी तुम्हारे नौकरी करने पर प्रतिबंध नहीं लगा रही। हम सबका बस इतना ही कहना है कि अच्छी नौकरी करो, किसी बॉस की असिस्टेंट, ऑफिस की रिसेप्शनिस्ट या छोटे मोटे स्कूलों के टीचर की नौकरी नहीं। तो क्या ये नौकरियां औरतें नहीं करती या वो गलत होती हैं? मैंने ऐसा कब कहा? हर नौकरी अच्छी है, सब इंसान के समय और परिस्थिति पर निर्भर करता है। पर हम और हमारे परिवार की औरतों ने कभी ये नौकरियां नहीं करी, तो हमारी भी इच्छा नहीं है। तुम पढ़ी लिखी हो, अन्य नौकरियों की तैयारी करो, प्रतियोगिता पास करो, हम लोग कभी नहीं रोकेंगे तुम्हें। हाँ हाँ, आप शर्त ही ऐसे लगा दें कि ना नौ मन तेल होगा ना राधा नाचेगी। सुबह से शाम तक वक्त कब होता है मेरे पास कि पढ़ाई करूं। और प्रतियोगिता परीक्षा पास करना क्या हंसी मजाक की बात है? आप लोगों को शादी के वक्त ही कह देना चाहिए था कि आप लोग मुझे नौकरी नहीं करने देंगे, तब शायद मैं एक बार फिर सोचती। ये तो धोखा देने वाली बात हुई ना। विनीता, बस करो, क्या गलत कहा माँ ने? पाँच हजार सात हजार की नौकरी करके तुम कौन सा तीर मार लोगी और कितनी इज्जत सम्मान प्राप्त कर लोगी? ठीक है, तुम्हारी इच्छा है तो ढंग की नौकरी हासिल कर लो, फिर हमने रोका तब हम गलत होंगे। बहुत देर से सास बहू के बीच हो रही बाता बाती पर आकर पति रमन ने हस्तक्षेप किया तो रोती हुई विनीता दौड़कर अपने कमरे में चली गई। साल लगने को आए थे विनीता और रमन की शादी को। रमन का खाता पीता परिवार था, अच्छी नौकरी थी, घर गाड़ी सब थे। पिता रिटायरमेंट पा चुके थे। बड़ा भाई दूसरे शहर में नौकरी करता था, बहन बाहर पढ़ाई कर रही थी। पिता के रिटायरमेंट के बाद उन लोगों ने शहर से थोड़ी दूर हटकर एक सोसाइटी में घर ले लिया था और सब वहीं शिफ्ट हो गए थे। रमन का ऑफिस वहां से एक घंटे का रास्ता था, पर अपनी गाड़ी से आना जाना था तो ज़्यादा दिक्कतें नहीं थी। अब ये थी कि एमए पास विनीता ने पढ़ा लिखा अच्छा परिवार देखकर शादी के समय ही ये बात रखी थी कि उसकी इच्छा है कि वो नौकरी करे। हालांकि शादी उसे हर हाल में करनी थी, क्योंकि वो अपने बीमार पिता की अंतिम जिम्मेदारी थी और बहुत मुश्किलों के बाद उन्हें इतना अच्छा घर वर मिला था। उस बात पर सास ससुर सहित रमन ने भी हामी भरी थी कि भला प्रतिभा को भी कोई कैद कर पाया है, नौकरी करने की इच्छा है तो कर लेना। पर इतिहास विषय के साथ एमए करने वाली विनीता को बिना किसी तकनीकी डिग्री या विशेष योग्यता के बहुत अच्छी नौकरी कहाँ मिलने वाली थी। हाँ, छोटी मोटी असिस्टेंट, सुपरवाइजर, रिसेप्शनिस्ट की नौकरियां मिल रही थी, पर सास ससुर का कहना था कि इन नौकरियों में पढ़ने की बजाय वो प्रतियोगिता की तैयारी कर अच्छी नौकरी हासिल करे। पर विनीता को पता था कि ना वो उतनी प्रतिभाशाली है, ना ही उसके पास घर परिवार के बाद उतना समय बचता है कि वो उन परीक्षाओं में उत्तीर्ण हो पाए। तो उसे लगता ससुराल वाले ने हाँ हाँ कर शादी तो कर लिया और अब उस पर जोर जबरदस्ती चला रहे हैं। यही आए दिन परिवार में कलह का विषय बनता और ताना तानी चलती रहती। ना विनीता का अति महत्वाकांक्षी मन मानने को तैयार था, ना ही परिवार वालों को उन नौकरियों के लिए तैयार होने की जिद। मैं सिर्फ रोटी थापने के लिए नहीं बनी, ना हारने वाला विनीता का क्रांतिकारी मन कहता और दिन रात रास्ता तलाश करता रहता। इधर रमन और सास ससुर भी सोचा करते कि क्या किया जाए जो ये रोज रोज के झगड़े खत्म हो और विनीता खुश रहे। एक दिन सासू माँ मंदिर से देर से लौटी और आते ही बहू को आवाज लगाई, बहू देख तेरे लिए क्या लेकर आई हूँ। विनीता ने देखा वो बीएड में दाखिले का फॉर्म था। अरे वो मेरी सहेली है ना शांति, वो अपनी बेटी के लिए फॉर्म लेने जा रही थी, सोचा मैं भी ले लूं, शायद तुम्हें करने की इच्छा हो। अनमने भाव से वो फॉर्म अपने कमरे में रख विनीता सासू माँ का खाना लगाने के लिए रोटियां बेलने लगी। सोच रही होगी दो साल की पढ़ाई में उलझा देंगी, उसके बाद बाल बच्चों की जिम्मेदारी आ जाएगी, फिर तो चाह कर भी कुछ नहीं कर पाएगी ये। नकारात्मक सोच हावी थी विनीता पर। उसने ना इनकार किया ना ही सहमति दी।
शाम को रमन वापस आया तो उसने भी विनीता को समझाया, विनीता, कितना अच्छा मौका है, तुम बीएड कर लो, तुम्हें प्राइवेट स्कूलों में भी अच्छी नौकरी मिल जाएगी। फिर तुम्हें ऐसा भी नहीं लगेगा कि हम सब मिलकर तुम्हारा शोषण कर रहे हैं और तुम्हारी नौकरी की इच्छा भी पूरी हो जाएगी। आप सबने मुझे पागल समझ के रखा है क्या? कभी कहते हैं प्रतियोगिता की तैयारी करो, कभी बीएड कर लो, ताकि इन चीज़ों में मैं दो साल उलझी रहूं और रोटी थापती रहूं। ये सही नहीं है। यही सच है। आप लोगों ने मेरे साथ शादी का समझौता किया है, साझेदारी नहीं। आपके घर को चौबीसों घंटे की एक मुफ्त की नौकरानी चाहिए थी, वो मिल गई। बदले में मुझे भर पेट खाना, कपड़ा, मकान और शादी का सर्टिफिकेट, बस। शादी को गलत मतलब दे रही हो तुम विनीता। नहीं, शादी का मतलब समझौता नहीं, साझेदारी है। जिम्मेदारियों की साझेदारी, कर्तव्यों की साझेदारी, दुख सुख की साझेदारी, परस्पर आज़ादी देने की साझेदारी। समझौते और साझेदारी के अंतर को समझिए रमन। हमारे बीच समझौता है, साझेदारी नहीं, क्योंकि आप मुझे न अपने बराबर समझते हैं, न चाहते हैं कि आपके बराबर बनूं। बिल्कुल भी नहीं। तुम्हें क्या लगता है, तुम नौकरी करने लगोगी तो तुम्हारी जिम्मेदारी घट जाएगी? तो बेवकूफ़ हो तुम। और तुम्हें क्या लगता है, नौकरी करके ही तुम मेरी साझेदारी बन सकती हो? अरे यार, वो तुम अभी भी हो। मुझे लच्छेदार बातों में मत उलझाइए, बच्ची नहीं हूं मैं। देखो, मैं बताता हूँ, मैं पैसे कमाता हूँ, पर उन पैसों को आराम, सुख, चैन में कौन बदलता है? तुम। पैसों से सामान खरीदा जा सकता है, प्रेम और भावनाएं नहीं विनीता। तुम रोटी थापने को छोटा काम क्यों समझती हो? मैं रोटी कमाता हूँ और तुम थापती हो, ये साझेदारी नहीं है सुखद जीवन की। साझेदारी क्या सिर्फ पैसे कमाकर ही आती है? प्रेम और भावनाओं की साझेदारी, आराम और चैन की साझेदारी, सुख और दुख की साझेदारी, इनका कोई मोल नहीं। ठीक है, अगर तुम्हें ऐसा लगता है तो मैं मम्मी पापा से बात करता हूँ। तुम जो नौकरी चाहती हो तुम्हें करने दें, क्योंकि बात सिर्फ पैसे और इज्जत की नहीं है। जब तुम्हारे मन में ऐसा चल रहा है कि तुम्हारे साथ समझौता हुआ है, साझेदारी नहीं, तो इसका निवारण जरूरी है। रमन अपने मम्मी पापा को समझाने गया तो विनीता सोचने लगी, सच तो यही है कि अगर इतना ही जुनून होता उसके अंदर नौकरी करने का तो वो अपने माँ बाप से ही लड़ाई कर अपनी राह निकाल लेती। पर यहाँ तो वो ससुराल वालों के हामी भर देने की बात को मुद्दा बना वो अहम को निभाने की लड़ाई कर रही है। शायद वो भी ज़्यादा दिनों तक उन नौकरियों में नहीं टिक पाए तो क्या गलत बोल रहे हैं ये लोग? बीएड कर लो, डिग्री पास आ जाएगी तो नौकरी करनी सिर्फ उसकी इच्छा नहीं, हक भी तो बन जाएगा। और बातों ही बातों में कितनी अच्छी बात बोल गए रमन, मैं रोटी कमाता हूँ, तुम रोटी थापती हो, तो हुई ना बराबर की साझेदारी। ना बिना रोटी कमाए जीवन चल सकता है, ना बिना थापे। विनीता, मैंने मम्मी पापा से बात की, वो अभी तो नहीं मान रहे, पर यकीन करो मैं मना लूंगा तो उन्हें। बहुत जल्दी रमन हिचकते हुए बोला, अब उसकी ज़रूरत नहीं है, मैं बीएड कर लूँगी, पर नौकरी के लिए साल दो साल का इंतज़ार वो भी कर लूँगी, तब तक रोटी थाप कर। पर हाँ, ये जान लो मैं सिर्फ रोटियां थापने के लिए नहीं बनी हूँ। कहकर विनीता मुस्कुरा दी तो रमन के चेहरे पर राहत के निशान उभर आए और विनीता का हाथ पकड़कर अपनी तरफ खींचते हुए वो बोला, बिल्कुल नहीं, तुम तो मेरे दिल पर राज करने के लिए बनी हो। आशा करती हूँ कि ये कहानी आपको अच्छी लगी होगी। कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और comment ज़रूर करिएगा और ऐसी ही कहानियाँ सुनने के लिए हमें सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.